Congress छोड़ BJP में आए Ramniwas Rawat पहले तो मंत्री बने, सिंगल मंत्री पद की शपथ ली और उसके बाद इंतजार हो रहा था कि Ramniwas Rawat मंत्री तो बन गए हैं, लेकिन विभाग कौन सा मिलेगा। कयास लगाए जा रहे थे कि BJP में आए Congress छोड़कर Ramniwas Rawat तो कद पार्टी बढ़ा देगी BJP, मंत्रालय से समझ में आ जाएगा, और वो समझ में आ भी गया। दमदार मंत्रालय दे दिया गया Ramniwas Rawat को। जी हां, Ramniwas Rawat को वन और पर्यावरण विभाग की जिम्मेदारी दे दी गई है और ये जिम्मेदारी अब तक नागर सिंह चौहान के पास थी। नागर सिंह चौहान का विभाग अब एक बचा, अनुसूचित जाति वाला। पहले तीन विभाग थे, अब वन और पर्यावरण की जिम्मेदारी संभालेंगे Ramniwas Rawat. 8 जुलाई को शपथ ली थी और उसके बाद सवाल उठ रहा था कि इतने दिन बीतने के बावजूद भी Ramniwas Rawat को आखिरकार विभाग क्यों नहीं आवंटित किया गया। तो अब ये बदलाव मंत्रिमंडल को लेकर हुआ है और इसको लेकर अधिसूचना भी जो होती है वो जारी कर दी गई है। Ramniwas Rawat को ये दो विभाग देकर संकेत दे दिए गए हैं कि उनका कद जो है पार्टी ने बढ़ाया है। छह बार के विधायक हैं, Congress छोड़कर आए थे और उनको विभाग का आवंटन नहीं मिला था, लेकिन नागर सिंह चौहान का कद जरूर घट गया है। आपको बता दें, लोकसभा चुनाव के दौरान Ramniwas Rawat BJP में शामिल हो गए थे, Congress को बड़ा झटका लगा था और BJP की रणनीति थी कि मुरैना में जहां दमदार मुकाबला है Congress को मात दी जाए, Ramniwas Rawat को BJP में लाया जाए। लेकिन सवाल ये उठ रहा था, अभी हाल में सीएम मोहन दिल्ली भी आए थे और उसके मायने मंत्रिमंडल से जोड़कर देखे जा रहे थे, लेकिन मंत्रिमंडल विस्तार तो नहीं हुआ, Ramniwas Rawat को विभाग मिल गया। क्योंकि पहले चर्चा ये भी लगाई जा रही थी इस बात के कयास कि हो सकता है Ramniwas Rawat को इसलिए विभाग नहीं दिया जा रहा हो कि कुछ एक दो मंत्री और शामिल होंगे, जब वो शामिल हो जाएंगे तो उनके विभाग बांटे जाएंगे, फिर Ramniwas Rawat को विभाग दे दिया जाएगा। लेकिन ऐसा हुआ नहीं। Ramniwas Rawat को विभाग ना मिलना इस बात का संकेत था कि क्या mohan yadav दिल्ली से परामर्श लेना चाहते हैं डिपार्टमेंट को लेकर। नागर सिंह चौहान पार्टी के पुराने चेहरे हैं, क्योंकि उनका ही विभाग लेकर, दो विभाग लेकर Ramniwas Rawat को दे दिए गए। वजह साफ है, वो BJP में आए हैं, इस बात का पुरस्कार उनको मिला है पार्टी की तरफ से, उनका कद बढ़ा दिया गया है। आप देखते रहे MP Tak.